हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए रसायन शास्त्र का एक महत्वपूर्ण पाठ तत्वों के वर्गीकरण के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस पाठ से दो प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर रहता है, तो इसीलिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे दबाइएगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और शाम सात बजे यहाँ पे आपको मैथ का सब्जेक्टिव प्रश्न मिलेगा, तो उसे आप लोग देखना न भूलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न ही काफी महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण का आधार क्या है। यहाँ पे पूछा गया है कि जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें तत्वों का जो वर्गीकरण किया गया है वो किस आधार पे किया गया है। ए ऑप्शन है परमाणु आयतन पर, बी ऑप्शन है परमाणु घनत्व पर, सी ऑप्शन है परमाणु द्रव्यमान पर, डी ऑप्शन है परमाणु संख्या पे। तो देखिए यहाँ पे जो आधुनिक आवर्त सारणी किसने दिया था, ये भी प्रश्न आता है कि आधुनिक आवर्त सारणी किसने दिया था, तो ये मोस्ले ने दिया था। तो आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों का जो वर्गीकरण किया गया वो किस आधार पे किया गया है, यानी किस आधार पे उस पे तत्वों को रखा गया है, तो परमाणु संख्या के आधार पे रखा गया है, बनाया गया है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। परीक्षा के लिए ये प्रश्न काफी ही महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए दो नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। त्रिक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया। जो त्रिक का नियम है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ए ऑप्शन है न्यूलैंड्स, बी ऑप्शन है डोबराइन द्वारा, सी ऑप्शन है मेंडलीफ द्वारा, डी ऑप्शन है मोजले द्वारा। तो जो त्रिक का नियम है वो किसने दिया था, तो ये डोबेराइन के द्वारा दिया गया था। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। जो त्रिक नियम है वो किसने दिया था, तो डोबेराइन ने दिया था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीन नंबर काफी ही महत्वपूर्ण है। तीन नंबर प्रश्न है, अष्टक का नियम निम्न में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। यहाँ पे पूछा गया है कि जो अष्टक का नियम है वो किसने दिया था। ए ऑप्शन है न्यूलैंड्स, बी ऑप्शन है डोबराइन, सी ऑप्शन है मेंडलीफ, डी ऑप्शन है मोजले। तो यहाँ पे देखिए जो अष्टक का नियम है वो किसके द्वारा दिया गया था, तो ये न्यूलैंड्स के द्वारा दिया गया था। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे टेंथ दसवीं की पढ़ाई काफ़ी ही अच्छी तरीके से कराई जाती है और काफ़ी ही अच्छे अच्छे प्रश्न यहाँ पे कराए जाते हैं और बोर्ड से रिलेटेड ही कराया जाता है। ये नहीं कि कुछ भी यहाँ पे पढ़ा दिए जाए, वैसा ये चैनल नहीं है। ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण चैनल है। यहाँ पे देखिए चार नंबर प्रश्न है, मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुणधर्म इनमें से किसका आवर्ती फलन होता है। यहाँ पे पूछा गया था, पूछा गया है कि जो मेंडलीफ का आवर्त नियम है उसमें तत्वों का गुण धर्म किसके आवर्ती फलन होता है, यानी जो मेंडलीफ ने आवर्त सारणी बनाया था उसमें तत्वों को किस आधार पे रखा गया था, साफ साफ ये प्रश्न पूछा गया है। ए ऑप्शन है परमाणु आयतन पर, बी ऑप्शन है यहाँ पे परमाणु घनत्व पर, सी ऑप्शन है परमाणु द्रव्यमान पर, डी ऑप्शन है यहाँ पे परमाणु संख्या पे। तो जो मेंडलीफ ने आवर्त नियम दिया या आवर्त सारणी बनाया उसमें तत्वों को किस आधार पे रखा गया है, तो यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान के आधार पे रखा गया है। तो ये प्रश्न काफी बार पूछा जाता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पांच नंबर प्रश्न है, आवर्त सारणी के समूह एक के तत्वों को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है यहाँ पे सामान्य तत्व, बी ऑप्शन है संक्रमण तत्व, सी ऑप्शन है क्षार तत्व, डी ऑप्शन है अधातु तत्व। तो यहाँ पे देखिए आवर्त सारणी के समूह एक के तत्वों को क्या बोला जाता है, तो क्षारीय तत्व बोला जाता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और आज पाँच सितंबर है, आज टीचर डे है, तो टीचर डे की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे, और आप लोग मन लगा के पढ़ाई कीजिए और बोर्ड में आप लोग बहुत ही अच्छे नंबर से पास होइए, यही हमारी आशीर्वाद रहेगी आपके लिए। यहाँ पे देखिए छह नंबर प्रश्न है, आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुण धर्म होता है। जो आधुनिक आवर्त नियम है, ये आधुनिक आवर्त नियम किसने दिया था, तो मोस्ले ने दिया था। ये आपको याद होना चाहिए कि जो आधुनिक आवर्त नियम है वो मोस्ले ने दिए थे, मोस्ले ने दिया था। यहाँ पे देखिए आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार जो तत्वों का गुण धर्म है वो किसके आधार पे रखा गया है। ए ऑप्शन है परमाणु आयतन का आवर्ती फलन होता है, यानी परमाणु आयतन पे रखा गया है जो आधुनिक आवर्त नियम है या आधुनिक आवर्त सारणी है। बी ऑप्शन है परमाणु घनत्व के का आवर्ती फलन होता है। यहाँ पे सी ऑप्शन देखिए परमाणु द्रव्यमान का आवर्ती फलन होता है। यहाँ पे डी देखिए परमाणु संख्या का आवर्ती फलन होता है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार जो तत्वों के गुणधर्म है वो क्या होते हैं, परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। या ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछ दे कि जो आधुनिक आवर्त सारणी है वो किस पे रखा गया है, तो परमाणु संख्या के आधार पे रखा गया है। और जो मेंडलीफ का आवर्त सारणी था वो किस पे रखा गया था, तो परमाणु द्रव्यमान पे रखा गया था। तो ये दोनों आपको प्रश्न याद होना चाहिए, थोड़ा सा कंफ्यूजन है लेकिन ये आपको याद हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए काफी ही महत्वपूर्ण है, ये प्रश्न बार बार आता है, आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं। यहाँ पे आवर्त और वर्ग आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जो क्षैतिज लाइन है ये वाला, इसे हम लोग आवर्त बोलते हैं। तो यहाँ पे पूछा जाता है कि आवर्तों की संख्या क्या होती है, तो ध्यान से देखिए ये कितने हैं, तो यहाँ से देख सकते हैं आप ये सात आवर्त होते हैं, ये एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। आवर्तों की संख्या कितनी होती है, सात। ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि जो क्षैतिज लाइन होता है, जो आवर्त सारणी में जो क्षैतिज लाइन ऐसी जो लाइन होता है जो अभी हम खींचे हैं वो ये क्या है, क्षैतिज लाइन है। तो जो क्षैतिज लाइन है उनकी संख्या कितनी होती है, तो क्षैतिज लाइन की संख्या कितनी होती है, यहाँ पे सत्रह होती है। या ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं, तो जब आपको आवर्त पूछे तो आवर्त कितना होता है, तो आवर्त हमेशा सात होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर पूछ दे कि वर्ग कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए जो ऊर्ध्वाधर लाइन जो ऐसे खड़ा लाइन खींचा होता है उसे हम लोग वर्ग बोलते हैं। और वर्ग यहाँ से देख सकते हैं एक से स्टार्ट हुआ है, अठारह ठो है, यानी अठारह पे खत्म हुआ है, यानी वर्गों की संख्या कितना होता है अठारह और आवर्तों की संख्या कितना होता है सात। तो ये प्रश्न आपको हमेशा क्या करना है, याद रखना है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है। आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है। अभी बताए हैं कि जो आवर्त होता है वो आवर्त कितना होता है, यहाँ पे सात होता है, और वर्ग कितना होता है तो वर्ग अठारह होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे वर्गों की संख्या पूछा है तो वर्गों की संख्या यहाँ पे कितना होगा, अठारह होगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इस चैप्टर से दो प्रश्न बिल्कुल एग्जाम में रहते हैं, तो इस चैप्टर को आप शुरू से अंत तक देखिए, बात मानिए और एक भी प्रश्न को आप स्किप मत कीजिए। और चैनल को लाइक, अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो आप लोग लाइक भी कर दीजिए। अगर आवर्त पूछता तो आवर्त कितना होता है, यहाँ पे सात होता। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न देखिए, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या कितनी होती है। यहाँ पे पूछा गया है कि जो ओजोन के एक अणु होते हैं उसमें ऑक्सीजन के कितने परमाणु की संख्या होते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन के यहाँ पे तीन परमाणु होते हैं। जो ओजोन होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे ओ थ्री होता है। तो इसमें ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं, तीन होते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और ओजोन परत होता है वो किसको छानता है, तो पराबैंगनी किरण को ये क्या करता है, छानता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, दस नंबर प्रश्न है, हीलियम कैसा तत्व है। जो हीलियम है यहाँ पे पूछा गया है कि वो कैसा तत्व है। ए ऑप्शन है अक्रिय, बी ऑप्शन है क्रियाशील, सी ऑप्शन है सक्रिय, डी ऑप्शन है उदासीन। तो यहाँ पे देखिए हीलियम है वो कैसा तत्व है, तो हीलियम एक अक्रिय तत्व है, यानी यहाँ पे ये किसी से भी अभिक्रिया नहीं करता है, उसे हम लोग अक्रिय बोलते हैं। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है, ग्यारह नंबर प्रश्न है, लोहे का परमाणु संख्या है। यहाँ पे बताना है कि इसमें से कौन लोहे का परमाणु संख्या है। ए ऑप्शन है तेईस, बी ऑप्शन है छब्बीस, सी ऑप्शन है पच्चीस, डी ऑप्शन है चौबीस। यहाँ पे बताना है कि लोहे का परमाणु संख्या कितना होता है, तो लोहे का परमाणु संख्या 26 होता है। तो ये आपको दो चार परमाणु पर से परमाणु संख्या से प्रश्न पूछ लेता है, तो ये आपको याद होना चाहिए।
तो इसका लोहे का परमाणु संख्या कितना होता है यहाँ पे 26 और एक सोडियम का बार बार पूछता है कि सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है 11। ये दोनों प्रश्न काफी बार परीक्षाओं में रिपीट होते हैं, तो इन दोनों की आपको परमाणु संख्या याद होना बहुत ही जरूरी है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न है यहाँ पे मीथेन में कितने सहसंयोजक बंधन, बंधत, बंधन होता है। यहाँ पे पूछा गया प्रश्न, पूछा गया प्रश्न है यहाँ पे कि मीथेन के, मीथेन में कितने सहसंयोजी बंधक होते हैं। तो जो मीथेन का फॉर्मूला होता है वो होता है सी एच फोर। तो यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे सी का वैलेंसी होता है वो कितना होता है, यहाँ पे चार होता है, एक एच यहाँ पे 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 होता है। तो सहसंयोजक बंधनों की संख्या कितना होता है, तो यहाँ पे चार होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तेरह नंबर, तेरह नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है, किसी भी तत्व की संयोजकता कैसे निर्धारित की जाती है। यहाँ पे पूछा गया है कि किसी भी तत्व की जो संयोजकता होती है वो कैसे निर्धारित होता है। ए ऑप्शन है इलेक्ट्रॉनों की संख्या से, बी ऑप्शन है प्रोटॉनों की संख्या से, सी ऑप्शन है न्यूट्रॉनों की संख्या से, डी ऑप्शन है इनमें से सभी। तो यहाँ पे पूछा गया है कि किसी भी तत्व की संयोजकता कैसे निर्धारित किया जाता है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या से हम लोग निर्धारित करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब मेंडलीफ ने अपना कार्य आरंभ किया था तब कितने तत्व ज्ञात थे। जो मेंडलीफ ने अपना आवर्त सारणी बनाना शुरू किया था तब उस समय कितने तत्व ज्ञात थे। ए ऑप्शन है साठ, बी ऑप्शन है इकसठ, सी ऑप्शन है बासठ, डी ऑप्शन है तिरसठ। तो मेंडलीफ ने अपना कार्य आरंभ किया था तब कितने तत्व ज्ञात थे, तो तिरसठ तत्व ज्ञात है। और अभी कितना, जो अभी का वर्तमान का यहाँ पे जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें कितने तत्व ज्ञात है, तो 218 तत्व अभी तक ज्ञात है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु साइज से क्या पता चलता है। यहाँ पे देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में यहाँ पे जो परमाणु के साइज से क्या पता चलता है। ए ऑप्शन है परमाणु संख्या की व्यास, बी ऑप्शन है परमाणु संख्या, सी ऑप्शन है यहाँ पे परमाणु की परिधि, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए आवर्त सारणी में जो परमाणु का साइज होता है उससे हमें क्या पता चलता है, तो परमाणु का त्रिज्या पता चलता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। और लास्ट में एक होमवर्क प्रश्न है, उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। लास्ट में एक होमवर्क प्रश्न है। यहाँ पे देखिए सोलह नंबर प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी में बाईं से दाईं की ओर जाने पर परमाणु साइज पर क्या प्रभाव पड़ता है। यहाँ पे देखिए बोला गया है कि जो, जो आधुनिक आवर्त सारणी है ये, इसमें अगर हम बाएं से दाएं ऐसे जाएं तो परमाणु संख्या पे क्या प्रभाव पड़ेगा। ए ऑप्शन बढ़ता है, बी ऑप्शन है घटता है, सी ऑप्शन है अपरिवर्तित रहता है, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम दाएं से बाएं जाएंगे तो परमाणु साइज पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो परमाणु साइज हमारा बढ़ेगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य हैं। यहाँ पे पूछा गया है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य कौन है। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन है अम्लीय धातु, बी ऑप्शन है क्षारीय धातु, सी ऑप्शन है अक्रिय धातु, डी ऑप्शन है मिश्रित धातु। तो यहाँ पे देखिए आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य को हम लोग क्या बोलते हैं, तो क्षारीय धातु बोला जाता है या क्षारीय मृदा धातु भी बोला जाता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ रहा होगा। इन प्रश्नों को आप क्या कीजिए, नोटबुक पे लिख के याद कर लीजिए, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या होता है। जो यहाँ पे पूछा गया कि जो आवर्त सारणी होता है, जो आवर्त, जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें आवर्त जो होता है, जो ऐसे लाइन होता है, जो यहाँ पे अंतिम सदस्य यहाँ पे पूछा गया कि जो ये अंतिम वाला सदस्य होता है ये क्या, क्या होता है। ए ऑप्शन है क्षारीय धातु, बी ऑप्शन है हैलोजन, सी ऑप्शन है निष्क्रिय गैस, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य जो होता है, ये जो ये अंतिम सदस्य होता है ये क्या होता है, तो ये एक निष्क्रिय गैस होता है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है यहाँ पे। अगला प्रश्न है यहाँ पे देखिए बीस नंबर प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण है। आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्व का धात्विक गुण क्या होगा। ए ऑप्शन है बढ़ता है, बी ऑप्शन है घटता है, सी ऑप्शन है अपरिवर्तित रहता है, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, आवर्त सारणी में अगर हम ऊपर से नीचे आएंगे तो जो तत्वों का धात्विक गुण है वो क्या होगा, तो वो बढ़ने लगता है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। काफी ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसको आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, सोडियम परमाणु की संख्या यहाँ पे 11 है तो इसके बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। यहाँ पे बोला गया है कि सोडियम का परमाणु संख्या है जो 11 है तो इसके बाह्यतम यानी अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पहले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और दूसरे में आठ होते हैं, तो आठ और दो कितना हो गया, दस हो गया, और अंतिम में कितना हो जाएगा, एक बचेगा। यानी यहाँ पे जो अंतिम कक्षा होगा उसमें कितने इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी, एक होगी। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। सोडियम इसीलिए का अत्यधिक अभिक्रियाशील होता है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में ऐसे एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबाना काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर इसे नहीं दबाइएगा तो आपके पास जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा, इसीलिए इसको ऑल पे दबाइए ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए देख लेते हैं यहाँ पे होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न यहाँ पे देखिए, सिलिका क्या है।
ए ऑप्शन है धातु, बी ऑप्शन है यहाँ पे अधातु, सी ऑप्शन है उपधातु, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए आप लोग ए बी सी करके ऐसे ऑप्शन भेज रहे हैं जो गलत है, ऐसे आप लोग मत भेजिए, पूरा नाम लिखिए। पूरा नाम लिखने से क्या होगा, आपको याद आएगा, आपको याद हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सिलिका क्या है, तो सिलिका क्या है, जो भी आपको कमेंट अच्छा लगे तो उसका पूरा नाम आपको क्या करना है, लिख के हमें कमेंट कर देना है। और सबको यहाँ पे होमवर्क का प्रश्न सबको यहाँ पे कमेंट करना है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो आप लोग लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किए हैं तो ऐसे तीर का निशान बना होगा वीडियो के नीचे, उसको दबाइए, व्हाट्सएप पे जाइए, वहाँ पे स्टडी ग्रुप में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए ताकि और भी बच्चे यहाँ पे आपके दोस्त भाई बहन जो रिश्तेदार हैं वो भी देख सकें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में एक बेल आइकन आएगा, इसको ऑल पे दबाइएगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में और अपना ध्यान रखिए और 5 सितंबर टीचर डे आप लोग अच्छे से मनाइए। Take care, bye.